Hello friends, welcome to my YouTube channel Times Education. मेरा नाम है नंदिनी सिंह। discuss करेंगे आज के वीडियो में policy of East India Company. Last video में हमने देखा था establishment of East India Company, power in India. आज इस वीडियो में policy of East India Company discuss करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि जो सेवनटीन फिफ्टी सेवन का रिवोल्ट युद्ध होता है प्लासी का, उससे लेके एटीन फिफ्टी सेवन तक कंपनी क्या करेगी, कई सारी policy लाएगी। तो इन्हीं policy को लेके क्या होगा, 1857 में रिवोल्ट होगा। तो बीच में इन सौ सालों में जितनी भी policy आई, क्योंकि जितने भी छोटे बड़े राजा थे, जितने भी बड़े बड़े राजा थे, उनसे तो कंपनी क्या थी, युद्ध कर लेती थी। लेकिन कई ऐसे छोटे राजा थे जिनसे युद्ध नहीं करती थी, उनके साथ क्या करती थी, उनके लिए कुछ policy लाती थी। और यही वो policy है जो हम आज इस वीडियो में discuss करेंगे। तो सबसे पहला है पॉलिटिकल policy, इकोनॉमिक policy और मिलिट्री policy. देखते हैं कि पहली policy कौन सी है, पॉलिटिकल policy. तो पॉलिटिकल policy में क्या है, तीन प्रकार, तीन टाइप हैं इसके। पहला है सहायक संधि नीति, सर्वोच्चता की नीति और लास्ट है विलय की नीति। तो सहायक संधि नीति देखते हैं कि सहायक संधि नीति जो है वो सब्सिडरी अलायंस policy, इसको क्या है, लॉर्ड वेलेजली ने 1798 से 1850 तक ये शुरू किया था इसको 1798 में। और इस संधि पर हस्ताक्षर करने वाला जो हैदराबाद था वो पहला राज्य था। ये आप नोट कर सकते हैं, सबसे पहला राज्य कौन सा था जो जिसने सब्सिडरी अलायंस policy पर हस्ताक्षर किए थे, तो वो है हैदराबाद। उसके बाद कई सारे राज्यों ने इस संधि पर हस्ताक्षर किए, जैसे मैसूर, अवध, पेशवा। इन लोगों ने क्या किया, सहायक संधि पर हस्ताक्षर करी करे। अब देखते हैं कि सहायक संधि ये होती क्या थी, मतलब क्या थी ये सहायक संधि। तो सहायक संधि जो थी वो दो कंडीशन होती थी सहायक संधि की। तो इंडियन स्टेट क्या थे, वो आपस में झगड़ा करते रहते थे। यहाँ पर दो कंडीशन बनती हैं कि सहायक संधि नीति की, या तो कोई स्टेट जो है वो खुद जाए East India Company के पास और उनसे मदद मांगे, या फिर कंपनी इम्पोज करे। अब यहाँ पे मान लो कि जैसे कोई ए और बी ये दो स्टेट हैं, ये आपस में झगड़ा करते हैं, तो जो भी राज्य क्या होगा दू, एक दूसरे को हराने में सक्षम नहीं होगा, वो East India Company के पास जाए, East India Company के पास जाए और उससे मदद मांगे। तो East India Company क्या करेगी, ईस्ट East India Company मदद के लिए अपनी सेना की एक टुकड़ी दे देगी, सेना की एक टुकड़ी, सेना की एक टुकड़ी देगी। तो अब जो सेना की एक टुकड़ी भेजी है उसको सैलरी क्या करेगा, सैलरी ये जो ए स्टेट है यही उसकी सैलरी देगा। तो East India Company यहाँ पे आ, क्या करती थी, जो स्टेट था उनका पूरा खजाना भी खाली करवा लेती थी। अब जाहिर सी बात है कि वो अपनी सेना भेजेगी तो जो राजा होगा वो अपनी ज़्यादा सेना तो कोई रखेगा नहीं, क्योंकि इसी सेना को वो सैलरी दे रहा है। और यहाँ पे एक वो एक जो एडवाइजर था, एडवाइजर को भी भेजते थे। एडवाइजर जो है टाइम टाइम पे उसको सलाह देता था स्टेट को, तो एडवाइजर की भी सैलरी देता था स्टेट। तो यहाँ पे क्या था, East India Company उस स्टेट का सारा खजाना खाली करवा लेती थी जब तक कोई स्टेट समझ पाता था कि हमारे सब हो रहा है। और फिर अगर वो संधि तोड़ना चाहे, अगर इस वो अगर संधि तोड़ना चाहे तो वो संधि तोड़ दे, तो क्या करती थी कंपनी पेनल्टी के तौर पे उस पे जुर्माना रख देती थी, पेनल्टी रख देती इतनी ज्यादा, या तो बहुत ज्यादा अमाउंट उसको देना पड़ेगा पेनल्टी के तौर पे, और या क्या करेगी उसके राज्य को ही छीन लेगी। तो इसी तरीके से ये सहायक संधि जो है वो हुई, और कई सारे जो East India Company है उसने कई सारे जो राज्य हैं वो क्या हुए, छीन लिए। तो इसमें क्या है, मैसूर जो अवध और पेशवा था इनका आधे से अधिक राज्य ऐसे ही उसने छीन लिया, पेनल्टी के तौर पे उस पर जुर्माना लगा के उससे उनका राज्य छीन लिया। तो ये थी सहायक संधि। नेक्स्ट है सर्वोच्चता की नीति। सर्वोच्चता की नीति में क्या है कि कंपनी क्या थी, East India Company, वो अपने आप को सुप्रीम कहलवाना चाहती थी कि वो सुप्रीम हो। लेकिन यहाँ पे जब कंपनी आई तो उस टाइम पे क्या थे, मुगल थे, मुगल बहुत पावरफुल थे, तो मुगल सुप्रीम थे। लेकिन अब कंपनी क्या करेगी, मुगलों को अपने रास्ते से हटा देगी, और इसीलिए ये नीति उसने चली। तो इसमें क्या करेगी East India Company जो है, और इस टाइम क्या था कि रूस जो था वो बहुत बड़ी पावर था, तो East India Company क्या थी, वो रूस को खतरा मान रहे थे। तो रूस को खतरा मानते हुए वो क्या करेंगे, यहाँ पे अफगान, सिंध और पंजाब, ये जैसे इंडिया है तो यहाँ पे ये अफगान, पंजाब, सिंध, इनसे क्या करेगी East India Company झगड़ा करेगी, क्योंकि यहाँ पे ये कंडीशन बन सकती थी रूस जो है वो अफगान पे हमला करके यहाँ पे अफगान पे कब्जा कर लेते, लेकिन क्या करेगी East India Company उससे पहले ही अफगानों से युद्ध कर लेगी, सिंध से युद्ध करेगी, पंजाब से युद्ध करेगी, जिससे क्या होगा ये सब उसके कब्जे में आ जाएगा। तो ये East India Company कब्जा में कर लेगी, जिससे रूस क्या है फिर यहाँ पे नहीं आ पाएगी। तो अगर आपसे ये कि जो इनके साथ युद्ध हुआ, जो अफगानों के साथ युद्ध हुआ, उसका मेन रीजन जो था वो क्या था, तो रूस की बढ़ती हुई पावर को कम करना, इसीलिए उन्होंने क्या किया, अफगानों से झगड़ा की। यहाँ पे हम देखते हैं कि सर्वोच्चता की नीति जो है वो किसने स्टार्ट की थी, सर्वोच्चता की नीति जो है वो लॉर्ड हेस्टिंग ने 1813 से 1823 में शुरुआत। और इसमें क्या किया था, उन्होंने मराठों को भी हरा दिया था। इसमें देखते हैं कि उस उन्होंने कित्तूर जो कि कर्नाटक में एक जगह थी 1824 में, यहाँ की लीडर थी रानी चेनम्मा, यहाँ की रानी नाम था उनका चेनम्मा, उनको रानी चे, चेनम्मा बोला जाता था। तो वो वहाँ से लीड करती थी। तो क्या हुआ, लड़ते लड़ते उनकी मृत्यु हो गई। लेकिन रानी चे, चेनम्मा का एक फेलो ऑफिसर था रायन्ना, फेलो ऑफिसर जो था रायन्ना, उसने इस क्रांति को आगे बढ़ाया और 1838 में अफगानों से झगड़ा किया। अफगानों से कब झगड़ा करेंगे? 1838 से 1842 एंग्लो अफगान युद्ध हुआ। इसमें क्या होगा, उस समय वहाँ का गवर्नर जनरल जो था वो जनरल लॉर्ड ऑकलैंड था। इसमें क्या करेंगे, वो अफगानों को हरा देंगे। अब यहाँ पे आपसे अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि उन्होंने अफगानों को, अफगानों से क्यों झगड़ा किया, अफगानों से युद्ध क्यों किया, तो वो उनने क्या किया, रूस की पावर को, रूस की बढ़ती हुई पावर को कम करने के लिए, रूस की बढ़ती हुई पावर को कम करने के लिए उन्होंने क्या किया, अफगानों से झगड़ा किया। और 1843 में सिंध को जीत लिया। सिंध को जीतने वाला गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड एलनबरो। और पंजाब, पंजाब को भी जीता 1848 से 1849। वहां के क्या थे, राजा दिलीप सिंह थे, जो सिखों के अंतिम राजा थे। ईस्ट, और उस टाइम East India Company का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डलहौजी आ गया था। तो उसने क्या किया, पंजाब को भी जीत लिया। तो ये सारे राज्य जीते गए। यहाँ पे आपको जब जब जैसे युद्ध हुआ, जैसे 1838 में अफगानों से झगड़ा हुआ, तो उस टाइम पूछा जा सकता है कि गवर्नर जनरल कौन था, तो लॉर्ड ऑकलैंड। पंजाब को जब जीता गया तो जब गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डलहौजी। 1824 में जब मतलब कित्तूर को झगड़ा हुआ तो उस क्रांति में मतलब कौन था, लीडर कौन थी, तो वहाँ की रानी चेन्नम्मा थी। तो ये आपको याद रखने ही ऐसे क्वेश्चन में आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे क्या था कि लॉर्ड डलहौजी आ गया था। लॉर्ड डलहौजी क्या करेगा, विलय की नीति शुरू करेगा। विलय की नीति का मतलब होता था कि जि, जिसका कोई पुरुष उत्तराधिकारी नहीं होगा या मतलब जो गोद लिया बच्चा होगा उसको नहीं मानेंगे वो। तो ये अगर उनके पास नहीं है उनका खुद का उत्तराधिकारी, तो वो उस राज्य को अपने East India Company में उसका विलय कर लेंगे। तो ये थी विलय की नीति। इसमें देखते हैं विलय की नीति जो थी वो लॉर्ड डलहौजी ने स्टार्ट की थी 1848 से 1856। क्या जहाँ पे उसको उत्तराधिकारी नहीं मानेंगे, इसी को विलय की नीति कहा गया। तो विलय की नीति सबसे पहले उसने क्या किया था, सतारा, महाराष्ट्र में एक जगह है सतारा, उसको अपने East India Company में विलय किया। तो उसके बाद संबलपुर, उदयपुर, नागपुर, झांसी। झांसी में जैसे आपको पता है रानी लक्ष्मीबाई 1857 के रिवोल्ट में उतरेंगी, क्योंकि उनका जो गोद लिया बच्चा था लॉर्ड डलहौजी ने उसको मान्यता नहीं दी थी, इसीलिए क्या करेंगी रानी लक्ष्मीबाई 1857 के रिवोल्ट में उतरेंगी। तो 1857 के समय जो गवर्नर जनरल जो था वो लॉर्ड कैनिंग था, और 1850 समय, 57 के समय जो मुगल सम्राट था उस टाइम वो था बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट देखते हैं इकोनॉमिक policy. अभी हमने discuss किया था पॉलिटिकल policy को, अब देखते हैं इकोनॉमिक policy. इकोनॉमिक policy क्या थी, ये लैंड जो भूमि पर कर लगाया जाता था उसको लेके थी। तो सबसे पहले स्थायी बंदोबस्त, महालवाड़ी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी बंदोबस्त। तो स्थायी बंदोबस्त क्या था, स्थायी बंदोबस्त में ये जो है वो लॉर्ड कॉर्नवॉलिस ने स्टार्ट की थी 1793 में। इसमें क्या किया था कि बंगाल में टैक्स को परमानेंट कर दिया था, टैक्स को परमानेंट कर दिया था और वो क्या करते थे, सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी से एट्टी परसेंट, एट्टी परसेंट टैक्स लेते थे। अब आप ही सोचिए कि किसान कमाता है और कमाने का अपना जो सेवेंटी से एट्टी परसेंट है वो उसको दे देंगे तो वो किसान जो क्या करेंगे, वो नाराज हो जाएंगे। तो वो क्या करेंगे, 1857 में तभी इसी चीज को लेके भी रिवोल्ट होगा। अब यहाँ पे स्थायी बंदोबस्त जो है वो बंगाल में लगाया गया और यहाँ पे मीडिएटर किसे बनाया जाता था, जो जमींदार होता था, जमींदार होता था उसको टैक्स कलेक्शन की जिम्मेदारी दी थी, दे दी जाती थी और उसी को मीडिएटर बनाया जाता था। तो यहाँ पे स्थायी बंदोबस्त में मीडिएटर कौन होता था, जमींदार। ये टैक्स कलेक्शन की इसकी जिम्मेदारी होती थी और ये लैंड पर टैक्स लगाया जाता था, भूमि पर कर लगाया जाता था और ये कहाँ, बंगाल में परमानेंट कर दिया गया था। इसी तरीके से देखते हैं महालवाड़ी बंदोबस्त में, महालवाड़ी बंदोबस्त किस, किसने लगाया था, हाल्ड मैकेंजे ने 1822 में इसने स्टार्ट किया था और यूपी और पंजाब में लगाया था। और यहाँ पे टैक्स कलेक्शन की जो जिम्मेदारी थी वो किसे दी जाती थी, हेड ऑफ द विलेज को। ये हेड ऑफ द विलेज को मीडिएटर बनाते थे और उसी को ये जिम्मेदारी दी, दी जाती थी कि वो टैक्स वसूले। महाल का मतलब होता था कि जैसे महाल मतलब कोई बड़ा इलाका, मतलब जिसमें एक गांव भी आ सकता है और एक से अधिक, मोस्टली इसमें एक गांव से अधिक गांव आते थे, इसीलिए इसको महाल नाम दिया गया, महालवाड़ी बंदोबस्त। नेक्स्ट है रैयतवाड़ी बंदोबस्त। रैयतवाड़ी बंदोबस्त का मतलब यहाँ किसान से है, रैयत का मतलब होता है किसान। यहाँ पे क्या था, स्थायी बंदोबस्त में और महालवाड़ी में मीडिएटर थे, टैक्स कलेक्शन के लिए यहाँ मीडिएटर थे, लेकिन रैयतवाड़ी जो था वो साउथ में लगाया गया और कंपनी क्या करती थी, ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे सीधा डायरेक्ट किसान से टैक्स वसूलती थी। तो आप जब सोचिए कि यहाँ पे ये मीडिएटर रखते थे तो कुछ परसेंट जो है वो मीडिएटर भी लेता होगा, इसीलिए टैक्स क्या होगा यहाँ पे ज़्यादा वसूला जाएगा। और लेकिन जब यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी डायरेक्ट किसान से टैक्स लेती थी तो टैक्स होगा वो ऑटोमेटिक जो है वो थोड़ा कम वसूला जाएगा। इसीलिए आप देखेंगे कि 1857 का जब रिवोल्ट होता है तो ये साउथ तक नहीं पहुंचता है, क्योंकि जो उनका डायरेक्ट ईस्ट इंडिया कंपनी का जो डायरेक्ट कनेक्शन है वो किसान से था, इसीलिए किसान ज़्यादा नाराज़ भी नहीं थे क्योंकि इतना ज़्यादा टैक्स नहीं था उनके उनके ऊपर। इसीलिए जो 1857 का रिवोल्ट है वो जो है वो साउथ में नहीं पहुंचा। अब यहाँ देखते हैं रैयतवाड़ी जो बंदोबस्त है वो किसने शुरू किया था। ये कंपनी के दो ऑफिसर थे, थॉमस मुनरो और अलेक्जेंडर रीड, ये दो थे, इन्हें 1820 में, 1820 में इसको शुरू किया था।
और ये दक्षिण भारत की दो प्रेसिडेंसी थी, मद्रास और बॉम्बे, उस पर ये टैक्स लगाया था, रैयतवाड़ी टैक्स। तो ये इकोनॉमिक policy में हमने देखा टैक्स, ये कौन कौन सा टैक्स जो है वो कहाँ लगाया गया। स्थायी बंदोबस्त में क्या था, ये बंगाल में परमानेंट कर दिया गया था। महालवाड़ी जो था वो यूपी और पंजाब में, और जो रैयतवाड़ी था वो मद्रास और बॉम्बे में। आपसे यहाँ क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्थायी बंदोबस्त जो है वो किसने लगाया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। महालवाड़ी बंदोबस्त जो है वो हाल्ट मैकेंजी ने लगाया था 1822 में। और जैसे यहाँ बंगाल में इसको परमानेंट कर दिया गया था। तो ये चीज़ें आपको छोटी छोटी याद रख, रखनी है और ये आप कहीं नोट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है मिलिट्री policy. मिलिट्री policy देखते हैं। इसकी मेन प्रॉब्लम जो थी वो high work and low salary and racial discrimination था, नस्लीय भेदभाव। यहाँ पे क्या करेंगे कि क्योंकि किसान, किसानों से इतना ज़्यादा टैक्स वसूला जाता था कि मतलब काफ़ी लोग जो थे वो East India Company में काम करने के लिए मतलब जाते थे। तो East India Company वाले क्या करेंगे, उनको रख तो लेंगे लेकिन उनको क्या करेंगे, काम उनसे ज़्यादा करवाएंगे और सैलरी बहुत लो देंगे। तो और जो वहाँ पे क्या थे, East India Company थी तो वहाँ पे कुछ अंग्रेज भी काम करते थे और जो हिंदू थे वो भी काम करते थे, हिंदुस्तानी। तो क्या करेंगे, अंग्रेज जो हैं वो हिंदुस्तानियों को नस्लीय भेदभाव करेंगे, मतलब वो ज़्यादा उन्हें पसंद नहीं करेंगे और उनको थोड़ा टॉर्चर सा करते रहेंगे, जिससे क्या होगा हिंदुस्तानी। और इसका मेन रीज़न ये भी था कि 1856 में नए राइफल आए थे, जिसमें क्या हुआ था, गाय और सुअर की चर्बी से बने ग्रीस का इस्तेमाल किया गया था। तो जो हिंदुस्तानी थे उनका तो धर्म भ्रष्ट हो रहा था, क्योंकि वो गाय और सुअर से, सुअर की चर्बी से बने ग्रीस का इस्तेमाल उनने इस्तेमाल करने से उनने मना कर दिया। जब उनने मना कर दिया, क्योंकि उनका धर्म को लेके उन्होंने अपना मना कर दिया कि हम वो उसको मुंह से खींचना पड़ता था वो, तो वो मुंह से नहीं खींचेंगे, तो इससे क्या होगा कि अंग्रेज जो होंगे वो नाराज हो जाएंगे। इसी को लेके बैरक, बैरकपुर जो कि पश्चिम बंगाल में एक जगह है, वहाँ पे थर्टी फोर्थ रेजिमेंट का एक सिपाही था मंगल पांडे नाम का, उसने इसी को लेके गाय और सुअर की चर्बी से इस्तेमाल करने से मना कर दिया। इसी को लेके उसने अपने एक ऑफिसर को गोली मार दी थी, गोली मार दी थी, जिससे उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को बैरकपुर में ही फांसी दे दी गई थी। इसके बाद क्या हुआ, नतीजा ये हुआ कि मेरठ से, मेरठ में दस मई, दस मई 1857 को ये रिवोल्ट क्या होगा, शुरू हो जाएगा। इसी को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहते हैं। ये मेनली इसका मेन रीज़न यही था कि मतलब बहुत ज़्यादा अंग्रेज़ों ने परेशान किया था, टैक्स बहुत ज़्यादा वसूलते थे और नस्लीय भेदभाव, ये मिलिट्री policy के अंतर्गत था ये सारी चीज़ें कि हाई वर्क करवाते थे, लो सैलरी देते थे, नस्लीय भेदभाव था।
इसीलिए ये क्या होगा, 1857 का रिवोल्ट होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी टॉपिक क्वेश्चन आंसर सेशन को discuss करेंगे, उसके बाद 1857 का रिवोल्ट उस टॉपिक को discuss करेंगे। आप इसका लास्ट वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं या आई बटन पे क्लिक करके भी आपको लास्ट वीडियो का लिंक जो है वो मिल जाएगा। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड Subscribe करें और जो भी सजेशन हो वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.